नमस्कार दोस्तों, binge & Cook में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं कुरमुरे की चटपटी। ये झटपट बनने वाली रेसिपी है, कभी भी बना सकते हैं, बच्चों को ये बेहद पसंद आएगी। इसे बनाने के लिए आप हमारा पूरा वीडियो देखिए। अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे बनती है ये बहुत ही मज़ेदार डिश। तो इसके लिए हमने तेल लिया है दो चम्मच जितना, दो टेबलस्पून जितना, और इसके गर्म होते ही इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, लेकिन उससे पहले आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ी सी हींग, और अब हमने ये प्याज डाल दिया है। आपको बता दें कि एक प्याज हमने बारीक काटा है जिसको अच्छी तरह से भूनना है। प्याज हल्का सा भून लिया जाए फिर हम इसी में मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने लिया है आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधे से भी आधा हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक आधा चम्मच नमक। अब इन मसालों को भी प्याज के साथ हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें हमने डाला है एक बारीक कटा हुआ टमाटर, इसे भी थोड़ा सा सौटे कर लेंगे और फिर इसमें डालेंगे हम एक ग्लास पानी। तो इसे हमने मिक्स कर लिया है और इसे उबलने देंगे। और जैसे ही इसमें उबाल आ जाए, इसमें थोड़ी सी हमने डाली है शक्कर। आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि प्याज और टमाटर मीठे होते हैं तो ज़रूरत नहीं है। अब ये उबल गया है, इसमें हमने डाला है थोड़ा सा धनिया और हाँ, आप चाट मसाला ज़रूर डालिएगा ताकि ये और भी चटपटा बन जाएगा। अब हमने जो कुरमुरे, एक कटोरा जितना कुरमुरा है, आपको बता दें ये करीब डेढ़ सौ ग्राम जितना कुरमुरा है, ये इसमें हम डाल देंगे उबलते हुए पानी में और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे।
तो कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी हमें लिखकर ज़रूर बताएँ। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक कीप बिंजिंग, कीप कुकिंग।